आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, बहुत सारे बच्चे ऐप कह रहे सर ऐप कहाँ गई? भाई गूगल ने उड़ा दी है <laughs> तो आप परेशान मत होइए, संडे तक इसका इंतजाम हम कर देंगे, ठीक है। तो वेबसाइट लॉन्च है हमारी, वेबसाइट का काफ़ी दिनों से बच्चे इंतज़ार कर रहे थे, तो अब आप आराम से लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप कहीं पे भी हमारे Courses देख सकते हैं। तब तक अवेल मत करिए, ओके, संडे तक रुकिए। तो यहाँ पे हम बात करेंगे आज पाकिस्तान की। बहुत ही अच्छा ओपिनियन पीस जो है वो लिखा है, ठीक है, जो लेफ्टिनेंट जनरल, मेरे सामने खुला भी है ये opinion piece the Express Tribune में, जो कि पाकिस्तान का ही न्यूज़पेपर, उसमें छपा है। तो उसमें लेफ्टिनेंट जनरल तलत मसूद ने कुछ कहा है, ठीक है, एक ब्लॉग लिखा है बेसिकली, और उन्होंने काफ़ी सही बात बोली है जो कि मैं आपसे साझा करना चाहूँगा, जो कि आज दुनिया भर के मुस्लिम देशों की ये दिक्कतें हैं। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि आखिरकार प्रॉब्लम्स क्या हैं और ऐसा क्या लेफ्टिनेंट जनरल मसूद ने कह दिया जो कि हमको सुनना चाहिए। यहाँ पे जो पहला पॉइंट वो रेस करते हैं वो एजुकेशन, ठीक है, पे करते हैं वो, राइट। एजुकेशन के क्या हालात हैं इस समय, यहां पे बताते हैं कि पाकिस्तान में 23% आबादी जो है वो निरक्षर है। अब आप बोलेंगे सर 77% तो इज़ अ गुड थिंग, हमारा भी लिटरेसी रेट कुछ इतनी है। बेटा ये वो है जो पढ़ लिख नहीं सकते हैं। पाकिस्तान में अगर टोटल देखो तो बहुत ही ज़्यादा अनपढ़ता है वहां पे, निरक्षरता है। सिर्फ A B C D one two three लिखने से कुछ नहीं होगा, स्किल आनी चाहिए, इंजीनियर्स डॉक्टर्स कितने हैं, ये एक बहुत बड़ी बात है, ठीक है ना। तो यहां पे ये बताते हैं कि ये जो जो नेता हैं, हम जो शिक्षा देते हैं, और ये ज़्यादातर मुस्लिम देशों की इन्होंने बात की है, ठीक है, कि हम जो शिक्षा देते हैं वो पर्याप्त नहीं है। पाकिस्तान की जो बर्बादी है उसका सबसे बड़ा कारण ये है, नेताओं के बच्चे तो पढ़ते हैं बाहर, नेताओं को करना क्या चाहिए कि यहां पे उच्च शिक्षा के इंतजाम करने चाहिए। अभी हम हायर एजुकेशन के लिए कहां पे वेस्ट पे निर्भर हैं। ज्यादातर मुस्लिम देशों में आपको हायर एजुकेशन मिलेगी ही नहीं। एक तरीके से यहां पे आईना दिखाया है मुस्लिम देशों को कि भाई देखो ये तुम्हारे हालात हैं और इससे तुम जूझ रहे हो। तो बोला है कि सबसे पहले तो आपको एजुकेशन स्तर ऊंचा करना पड़ेगा। अफगानिस्तान में एक ऐसा लॉ पारित हुआ है जिसमें अब तो कोड़े मारे जाएंगे, वो लड़कियां वैसे भी नहीं पढ़ सकती, तो हालत बहुत बुरी है। अफगानिस्तान को लगता है और कुछ और कट्टर मुस्लिम देशों को लगता है, जिसमें ईरान भी शामिल है, कि अगर हमने औरतों को पढ़ा दिया तो ये हमको चुनौती दे देंगे, है ना, हमारी सत्ता गिरा देंगी।
इसलिए उनको पढ़ा नहीं रहे। और आप हालत देख रहे हैं, पाकिस्तान में भी भयानक गरीबी है, भुखमरी है, डेवलपमेंट नाम मात्र के बराबर है। तो इसका मेन रीजन यही है कि साक्षरता नहीं है। फिर यहाँ पे उन्होंने कट्टरता को जो है वो आड़े हाथों लिया है। यहाँ पे बताते हैं कि ये जो कट्टरता है ये हमको ले डूबेगी, हमारी जो मानसिकता है उसको हमको बदलना पड़ेगा। ये जैसे टर्की का एग्जाम्पल देते हैं, आर्मेनिया का, अजरबैजान का एग्जाम्पल देते हैं। तो ये जो देश हैं ये डेवलप्ड हैं काफ़ी अच्छा। टर्की कम, कमाल पाशा अतातुर्क आपको पता ही है कि 1921 में उन्होंने ऑटोमॉन से टर्की बना दिया और टर्की एक सेक्युलर देश बना। वो वहां पे इस्लाम था नो डाउट, बट वो बहुत हद तक आधा यूरोप में आधा एशिया में, और यूरोपियन जैसा कल्चर है वहां पे, बहुत खुला माहौल है, चुन के आते रहे। रेसेप तैयब एर्दोगान भी इस बार जाने ही वाले, आप मान के चलिए। अभी कट्टरता देखने को मिली, तो इस मानसिकता से हमको ऊपर उठना होगा, ठीक है ना। जब तक ये मानसिकता रहेगी तब तक हम आगे बढ़ ही नहीं सकते। आज अगर आप देखो तो education is the biggest weapon आज के ज़माने में, और हमेशा से रही है ये। एक पढ़े लिखे इंसान की हमेशा इज्जत होती है, लोग उसको फॉलो करते हैं। लेकिन इससे हम दूर हट रहे हैं, फालतू चीज़ों पे ध्यान ज़्यादा लग रहा है, आतंकवाद पे, कुछ देश आतंकवाद पे चले गए हैं, आतंकवाद फैलाना है, जिहाद के नाम पे लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, युवाओं को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, और युवा बेवकूफ़ बन रहे हैं, ठीक है, जिससे उनको कुछ नहीं मिलने वाला है। हालांकि इन सब का वही है ना कि डेवलपमेंट और एजुकेशन में ही इसका पूरा का पूरा जितने भी जवाब है इसी में ही छुपे हुए हैं। अगला जो पॉइंट वो रेज करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट, कि वेस्ट पे निर्भरता, ठीक है ना, कि जो इस्लामिक देश है वो वेस्ट पे निर्भर है, स्पेशली एनर्जी की अगर बात करें। यूएई, सऊदी अरब, ये जितने भी देश हैं ये तेल खुद नहीं निकालेंगे। हालांकि ये कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वेस्ट पे निर्भर है। जैसे यूएई है या गल्फ कंट्रीज में आधे से ज़्यादा तो एक्सपेट्रियाट्स हैं, जिसमें इंडियंस हैं। भाई इंडियंस को बुलाते हैं, सारी सुविधाएं देते हैं, कहते हैं हमारे लिए काम करो तो कुछ जो सुविधा, जो कि ठीक भी है, but UAE, Saudi, Gulf countries एक एक्सेप्शन है। पूरी दुनिया में सौ से ज़्यादा इस्लामिक देश है, बहुत सारे इस्लामिक देश हैं, ठीक है ना। अगर आप देखो तो वो तो अलग ही है। तो आप ये समझिए कि सिर्फ कुछ देशों की वजह से, और उसमें भी जो मैन पावर है वो उनकी है ही नहीं। जैसे भले ही सऊदी में तेल निकल रहा है, लेकिन तेल निकाल कौन रहा है? अमेरिका की कंपनीज, यूरोप की कंपनीज, ठीक है ना। भारत भी इसमें इन्वॉल्व है। तो कहने का मतलब यही है कि जो वेस्ट पे निर्भरता है, वेस्ट का हस्तक्षेप है, ये कहीं ना कहीं हमको ले डूबेगा, है ना। साथ ही साथ ये बताते हैं कि जो आपस में मनमुटाव है, डिस्प्यूट्स, ठीक है, ये बताते हैं कि जो वेस्ट एशिया में अब जैसे होता क्या रहा है कि मिडिल ईस्ट या फिर वेस्ट एशिया जिसको हम बोलते हैं, तो उसमें अगर आप देखो तो इस्लामिक देश आपस में भिड़े हुए हैं। जैसे ईरान और सऊदी अरब एक दूसरे के कट्टर दुश्मन हैं।
कट्टर दुश्मन, ठीक है ना। ऐसे ही आपको टर्की के साथ भी देखने को मिल जाएगा। बहुत सारे इस्लामिक देश ऐसे हैं जो एक दूसरे को फूटी हाँक नहीं सुहाते। हमको हमारे ऊपर वेस्ट की इतनी बड़ी डिपेंडेंसी है। सऊदी अरब जो है इस समय इस्लामिक देशों का लीडर है, बट वो तो अमेरिका की सुनता है। वहाँ तो सऊदी में एकदम डीपली अमेरिका जो है उसके रूट्स जो है जो एंट्रेंच्ड है, तो ऐसे कैसे होगा? तो यहाँ पे आपस हम एक है ही नहीं बेसिकली। अब आप ये देखिए कि ये मैं अपनी तरफ से ऐड कर रहा हूँ कि चाइना के जिनजियांग में वीगुर मुस्लिम्स हैं, चाइना ने क्या करके रखा हुआ है उनका। अब सऊदी अरब तो नहीं, खैर पाकिस्तान या बाकी इस्लामिक देश जो हैं वो कश्मीर के खिलाफ भर भर के बोलेंगे, बल्कि इतनी बड़ी प्रॉब्लम भी नहीं है, तो सब सॉर्टेड है। लेकिन वो चाइना के ऊपर एक लफ्ज़ नहीं बोलेगा पाकिस्तान, क्योंकि उनको पता है कि उधर से पैसे आने हैं। पाकिस्तान किस पे निर्भर है बता, यहाँ पे ये भी बताया है कि हमारे पास जॉब्स नहीं है, जॉब्स क्रिएशन नहीं है, एंटरप्रेन्योर्स नहीं है। अब उसके लिए हम किस पे, अमेरिका पे, वर्ल्ड बैंक पे, आईएमएफ पे, यूएई, सऊदी अरब के पैसे पे डिपेंड है कि वो हमको पैसा देंगे तो हमारी इकोनॉमी चलेगी। तो ये तो ये कैसी नीति है, ये कैसा स्ट्रक्चर हमने बना के रखा हुआ है कि हम भीख पे एक, एक तरीके से डिपेंडेंट हैं, हम अपनी इकोनॉमी को रॉबस्ट नहीं कर रहे हैं। और इसमें बहुत बड़ा भाई एजुकेशन का रोल है, कट्टरता का रोल है। आपको पता है कि पाकिस्तान में, पाकिस्तान एक इस्लामिक देश है, हालांकि इलेक्शन होते हैं, बट वहाँ पे कोई भी लॉ अगर औरतों के लिए आता है तो उसको पलट दिया जाता है, क्योंकि वहाँ पे एक इस्लामिक कमेटी है जो सारे लॉ को देखती है। तो जब तक ये होगा तब तक कोई देश आगे कैसे बढ़, बढ़ पाएगा। धर्म एक बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन धर्म के ठेकेदारों ने उसको भ्रष्ट कर दिया है। वो तो चाहते ही हैं कि उनकी सत्ता बनी रहे, और इसके लिए होली वॉर्स हुए हैं जिसमें असल में लोग मारे गए हैं। फ्रांस ने इतना ज़्यादा धर्म में मार काट देखी है कि फ्रांस ने बोला हम कहीं पे भी चले जाएंगे लेकिन हम धर्म का सहारा नहीं लेंगे। भारत भी एक सेक्युलर देश बना। तो जब तक आप ओपन माइंडेड नहीं होंगे तब तक कैसे चलेगा? धर्म और डेवलपमेंट साथ साथ चलने चाहिए। एक का पलड़ा भारी होगा, डेवलपमेंट का भले ही पल-, पलड़ा भारी हो जाए, बट अगर मान लीजिए कि धर्म में कट्टरता का पलड़ा भारी हो गया तो, तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी, फिर तो लोग कहाँ जाएंगे। और यही इस्लामिक देशों के साथ हो रहा है, और यही भारत में भी समझने की लोगों को ज़रूरत है कि कट्टरता बर्बादी की तरफ ले जाती है। आप देखिए, श्री कृष्ण भी यही बोलते हैं, भागवत गीता में भी वो कहते हैं अर्जुन से, जब अर्जुन बहुत ही ज़्यादा परेशान है, जब अर्जुन को समझ में नहीं आता है, तो कृष्ण बोलते हैं कि भाई देखो, सब साइड में रखो, पहले जो तुम्हारा काम है वो देखो, बाकी सब ये इमोशन, ये फलाना, जो तुम्हारी श्रद्धा है वो सब साइड में रखो, पहले तुम्हारा कर्म क्या है, कर्तव्य क्या है वो तो देखो।
तुम्हारा कर्तव्य ये है, तुम एक क्षत्रिय हो, क्षत्रिय धर्म निभाओ। तो जो तुम्हारा कर्तव्य है सबसे पहले वो देखो कि तुमको अच्छा पढ़ना है, लिखना है, धर्म आप करते रहना, फॉलो, भगवान की हर कोई पूजा करता है, मैं भी करता हूं, लेकिन उसके बाद सुबह पूजा करके निकलो, मेडिटेट करो, उसके बाद डेवलप करो अपने आप को और अपने देश को। अपने आप को डेवलप करोगे देश अपने आप डेवलप होगा, वरना तो बर्बादी ही है। तो ये चीजें हमको समझनी होंगी कि जब तक ये सब चलेगा प्रॉब्लम है। और यही मसूद ने बोला, और यहां पे इस्लामिक देशों की आज यही बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि शिक्षा के लिए, एनर्जी के लिए, लगभग हर एक चीज के लिए, सिर्फ एक मुस्लिम देश नहीं, सारे मुस्लिम देश बाहर पे निर्भर है। आप यूनिवर्सिटीज, आपको अच्छी यूनिवर्सिटी, हायर एजुकेशन की यूनिवर्सिटी आपको मिडिल ईस्ट या कहीं वेस्ट एशिया में देखने को नहीं मिलेगी। औरतों के पढ़ने पे पाबंदी है, ना ही सऊदी अरब में ना ही यूएई पे। तो ये एक बड़ी दिक्कत है। तो वही बता कि जब तक इन चीज़ों को हम हटाएंगे नहीं, जब तक हम इन चीज़ों पे पार नहीं पाएंगे, तब तक कोई फ़ायदा नहीं है। हम ऐसे ही आपस में लड़ते रहेंगे और इससे किसी का फ़ायदा नहीं होगा। ये लेक्चर था, आपका क्या मानना है और आप, और आप क्या, आपके हिसाब से और क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए, देश सिद्धांत अग्निहोत्री, साइनिंग ऑफ।